तो दोस्तों हमने देखा रेजिस्टेंस एक ओम का क्या होता है और एक ओम मीटर रेजिस्टिविटी आपकी क्या होती है। अब हम बारी-बारी से देखते हैं कि किस फैक्टर को चेंज करने से रेजिस्टेंस आपका क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। ठीक है, तो इसमें आपका नेक्स्ट टॉपिक आएगा इफेक्ट ऑन रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस के ऊपर आपका क्या इफेक्ट पड़ता है, by changing, by changing parameters on which resistance depends, जिसके ऊपर आपका रेजिस्टेंस क्या करेगा, डिपेंड्स करेगा। ये हम बारी-बारी से देखते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या देखा था कि लेंथ के ऊपर आपका रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। तो पहली चीज, resistance is directly proportional to, यानी कि R is directly proportional to length of conducting material. इसका मतलब आपका क्या हुआ, अगर आपकी लेंथ मान लीजिए इतनी है, पहले ये आपका एक कंडक्टर है और इसकी लेंथ इतनी है, ठीक है, ये आपकी मान लीजिए लेंथ है आपकी एल। अगर लेंथ आपने डबल कर दी यहां पे, ठीक है, इफ लेंथ गेट्स डबल, अगर लेंथ आपकी क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी, इफ लेंथ गेट्स डबल, तब आपका क्या होगा यहां से, अगर लेंथ को आपने यहां से बढ़ा के और इतना कर दिया, ठीक है, डबल कर दी है ये, यानी कि यहां से यहां की लेंथ टू टाइम्स हो गई है, तो इसका मतलब रेजिस्टेंस आपका क्या होता है, R it is directly proportional to length, तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस ऑल्सो गेट्स डबल्ड, ये भी आपका क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। ठीक है, तो यहां से if length gets double, resistance gets doubled, resistance भी आपका क्या होगा, डबल। और अगर आपने लेंथ को हाफ कर दिया, इफ लेंथ गेट्स हाफ्ड, ठीक है, आपने क्या किया, लेंथ को हाफ कर दिया है, तो रेजिस्टेंस भी आपका क्या हो जाएगा, गेट्स हाफ्ड, ये भी आपका आधा हो जाएगा। इसका मतलब आपका क्या हुआ, देखो R it is equal to rho L by A, ठीक है। अब ये आपका क्या है, ऊपर है, तो अगर हम इसको टू टाइम्स करते हैं तो ये आपका क्या हो जाएगा, टू टाइम्स रो, ये तो कांस्टेंट है आपका, यहां पे L in divided by A, तो ये आपका पहले रेजिस्टेंस था, तो इसको हम क्या लिखेंगे, टू टाइम्स आपका लिखेंगे। यानी कि अगर आपका कोई भी लेंथ डबल हुआ या फिर आपका कम हुआ, तब आपका रेजिस्टेंस के ऊपर क्या होता है, इफेक्ट पड़ता है। तो ये हमने यहां से देखा। तो इसका मतलब हम यहां से कह सकते हैं अगर आपकी वायर लंबी होगी तो रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, अगर आपकी वायर छोटी है तो उसका रेजिस्टेंस कम होगा। तो यहां से नेक्स्ट पॉइंट हम लिख सकते हैं शॉर्ट वायर्स, जो छोटी वायर्स होती हैं, short wire have low resistance, उनका रेजिस्टेंस कम होता है। और लॉन्ग वायर्स, Long wires have large resistance, इसका रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। यहां से हमने देखा पहले पैरामीटर से, अब हम देखते हैं एरिया वाले पैरामीटर से। सेकंड आपका देखेंगे, सेकंड आपका क्या आएगा कि रेजिस्टेंस आपका क्या होता है, R is inversely proportional to area, ठीक है। अब देखो एरिया, मैंने आपको रेजिस्टेंस के बारे में क्या बताया था कि अगर आपकी वायर पतली है तो इसका मतलब उससे कम इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं, तो कम इलेक्ट्रॉन अगर आपके बाहर आ रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि जो आपने बीच में रेजिस्टेंस आपका लगाया हुआ है वो इलेक्ट्रॉन्स को वहां से फ्लो होने से रोक रहा है, इसका मतलब हुआ ये, ठीक है। अगर आपकी लेंथ ज्यादा है तो वो रेजिस्टेंस आपका क्या हो जाता है, बढ़ता जाता है आपका, और आपके इलेक्ट्रॉन्स जो यहां से बाहर निकल रहे हैं ये आप पे क्या होते जाएंगे, कम होते जाएंगे, यानी कि आपका अपोजिशन जो है इलेक्ट्रॉन्स का वो आपका क्या करते जा रहे हैं, हम बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका हुआ इस लेंथ से। अब हम जरा देखते हैं एरिया से आपका क्या इफेक्ट पड़ता है। तो मान लीजिए यही वाली वायर्स आपने यहां पे एज्यूम की, भाई ये आपकी पतली वायर है, ठीक है, और दूसरी जो वायर है ये आपकी मोटी वायर है, यानी कि इतनी मोटी एक और वायर आपने ले ली जिसकी लेंथ आपने क्या रखी है, सेम लेंथ की आपने ली है। इसकी भी लेंथ आपकी एल है और इसकी भी लेंथ आपकी क्या है, एल ही है। मान लीजिए दोनों की लेंथ आपकी क्या है, बराबर है। अब देखो जरा, जब हम इसको बैटरी के साथ में कनेक्ट करेंगे ऊपर वाली को, तो क्या होगा, यहां से कम इलेक्ट्रॉन्स आपके निकलेंगे, यानी कि स-, स-, आ, कम इलेक्ट्रॉन्स का मतलब स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ रहे हैं यहां से। लेकिन यहां से जो इलेक्ट्रॉन्स आपके बाहर निकल रहे हैं, क्योंकि इसका एरिया ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन्स भी ज्यादा होंगे, तो लार्ज अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आपके बाहर आ जाएंगे, ठीक है। तो लार्ज अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जब आपके बाहर आएंगे तो इसका मतलब आपका क्या समझे हम कि यहां पे रेजिस्टेंस क्या हो गया है, कम हो गया है, जिसकी वजह से आपका क्या हुआ, इसकी वजह से आपका क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा निकलने लग गए। तो इसका मतलब अगर मोटा कंडक्टर होगा तो रेजिस्टेंस कम और पतला होगा तो रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। तो इसीलिए मैंने आपको बताया resistance is inversely proportional to area. अब देखो जरा इसमें, मान लीजिए भाई इसका जो एरिया है ये आपका दो मीटर स्क्वायर का है, ठीक है, और इसका जो एरिया है नीचे वाली वायर का ये आपका मान लीजिए पांच मीटर स्क्वायर का है, है ना। ये एक ऊपर वाला आपका दो मीटर स्क्वायर का, नीचे वाला आपका कितना है, पांच मीटर स्क्वायर का आपका एरिया है। तो क्या होगा जरा देखो, यहां से इसका रेजिस्टेंस कम है तो कैसे पता चला, अगर आपका एरिया कम है एरिया आपका कम है तो उसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो कम करेगा, यानी इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा अपोज करना शुरू करेगा, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स कम बाहर निकलेंगे। यहां पे आपका क्या है, एरिया आपने बढ़ा दिया, एरिया जैसे ही आपका बढ़ेगा, यानी कि आपका क्या हुआ, ये बढ़ गया, तो इसकी वजह से आपका रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जिनका अपोज होना था वो अब आपका कम होना शुरू हो गया, यानी कि अपोज कम हुआ तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस भी आपका कम हो जाएगा। तो यहां से हम क्या समझ सकते हैं कि थिन वायर्स, थिन वायर मतलब पतली वायर्स, थिन वायर्स हैव, इनका क्या होता है, small, sorry large resistance, thin wire have large resistance. और मोटी वायर का क्या होता है, thick wires, thick wires have small resistance, ठीक है, इनका रेजिस्टेंस आपका क्या हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा। अब जरा हम एरिया को और ज्यादा आपका डिस्कस करते हैं, तो एरिया आपका क्या होता है, देखो एरिया इसको हम लिख सकते हैं भाई आपका pi D square divided by four. ये आपका कैसे निकला, मान लीजिए पाई आर स्क्वायर है, तो आर आपका क्या होता है, रेडियस, ये मान लीजिए आपका सर्किल है और इसको बोलते हैं हम रेडियस, और इस पूरे को आपका क्या बोलते हैं, यहां से लेके यहां तक इसको बोलते हैं डायमीटर। तो डायमीटर क्या होता है, टू टाइम्स ऑफ रेजिस्टेंस होता है। तो आपका D it is equal to diameter आपका क्या हो जाएगा, टू टाइम्स ऑफ रेजिस्टेंस आपका आ जाएगा। तो इसका मतलब जब पाई आर स्क्वायर में डी बाई टू पुट करेंगे तो डी स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब यहां से अगर हम देखें, अगर आपका डायमीटर, इसको बोलते हैं भाई एरिया कम करने का मतलब डायमीटर ऊपर नीचे किया, तो डायमीटर अगर आपने कम कर दिया, डायमीटर मान लीजिए इतना था पहले वायर, इसको आपने कम किया, तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहां से डायमीटर कम होते ही आपका रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, ठीक है। और अगर आपका, आपने क्या किया, डायमीटर को यहां से बढ़ाना शुरू किया, तो बढ़ाते ही आपका रेजिस्टेंस कम होना शुरू हो जाएगा। यहां से आपका अब हम क्या कंक्लूजन लिख सकते हैं, हम इसमें लिख सकते हैं कि इफ डायमीटर, अगर डायमीटर आपका क्या हो जाए, गेट्स हाफ, अगर डायमीटर को आपने आधा कर दिया, तो डायमीटर हाफ करने का मतलब आपका क्या हुआ, डायमीटर को आपने कम कर दिया है। तो डायमीटर अगर आपका हाफ होगा तो यहां से R it is equal to rho L divided by आपका क्या है, पाई डी, और डी आपका क्या हो गया, हाफ हो गया, तो डी स्क्वायर यानी कि डी बाई टू आपने कर दिया, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर आपका हो जाएगा। यहां से आपका रेजिस्टेंस कितना निकलेगा, देखो रो एल डिवाइडेड बाई यहां से 16 टाइम्स आपका हो जाएगा। ये कितने टाइम्स हो जाएगा, 16 टाइम्स, ठीक है, क्योंकि दो का स्क्वायर चार नीचे आएगा। और यहां से इसको हम कैसे लिखेंगे, अगर हम 16 को यहां पे ना लिखें तो यहां से इसको लिख सकते हैं pi D square divided by two का स्क्वायर फोर इंटू फोर, और ये आपका ऊपर जाएगा, ये आपका क्या देगा, 16 रो L divided by pi D square. और हम इसको क्या लिख सकते हैं, 4 times rho L divided by pi D square divided by 4। और ये आपका क्या था, 4 टाइम्स पहले वाले रेजिस्टेंस के था। तो इसका मतलब नया जो रेजिस्टेंस है वो आपका क्या हो जाएगा, 4 गुना आपका बढ़ जाएगा। तो यहां से हम लिख सकते हैं if diameter gets half, resistance will be 4 times, resistance will be 4 times, 4 गुना आपका बढ़ जाएगा। इसका मतलब आपका हुआ ये। अब दूसरा, अगर आपने डायमीटर को डबल कर दिया तो क्या होगा, if diameter, if diameter gets doubled, अगर डायमीटर आपने डबल कर दिया है तो इसका मतलब आपका क्या होगा, अब आर डैश, नया जो रेजिस्टेंस है आर डैश, ये आपका क्या होगा, rho L divided by pi और टू डी का स्क्वायर, डबल कर दिया मतलब 2 टाइम्स कर दिया, डिवाइडेड बाई 4, यहां 4 से 4 आपका कैंसिल आउट, और ये आपका क्या है, पहले वाला जो रेजिस्टेंस है इसके डिवाइडेड बाई 4 टाइम्स है, तो रेजिस्टेंस अब यहां पे 1/4 टाइम्स हो जाएगा। तो resistance will be, will be 1/4 times. ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये आपका सीधा भी पूछ सकता है वो एक नंबर के अंदर, ठीक है, कि अगर आपने रेजिस्टेंस को क्या कर दिया है यहां पे, सॉरी, अगर आपने डायमीटर को क्या कर दिया है आपका डबल कर दिया तो रेजिस्टेंस क्या होगा, अगर आपने डायमीटर को हाफ कर दिया तो रेजिस्टेंस कितना होगा। ये दोनों आपके डायरेक्ट आप याद रखिए, और अगर नहीं याद रहता है तो आप यहां से इसको ड्राइव भी कर सकते हैं। ये तो हमने देखा किस किस के रिगार्डिंग, लेंथ के रिगार्डिंग और एरिया के रिगार्डिंग। अब हम देखते हैं what is the effect on changing, what is the effect on, uh, changing nature of conducting material. अगर हम नेचर ही चेंज कर दें, यानी कि कंडक्टर ही आपका चेंज करें, तो आपका क्या इफेक्ट पड़ता है वो जरा हम देख लेते हैं।